Incubation का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में समझ लेते हैं। Incubation का सबसे पहले तो अर्थ होता है ऊष्मायन। अब ऊष्मायन से आपको कुछ समझ नहीं आएगा, इसलिए मैं समझा देता हूँ ये क्या बला होती है। ऊष्मायन जो होता है वो उस समय को कहते हैं जो समय कोई कीटाणु या जीवाणु आपके शरीर में चला गया और उसके बाद से जब तक आपके शरीर पर वो हमला नहीं करता या एक तरीके से उसका जो असर आपके शरीर पर जब तक नहीं दिखता, तो उस समय का जो पीरियड होता है, यानी कि अंदर जाने से और तब तक कि उसका असर ना दिखे या वो जब तक कि आपके शरीर पर हमला ना करे, तो उस समय के पीरियड को ऊष्मायन कहते हैं। यानी कि कोई भी कीटाणु जब शरीर में जाता है तो कुछ समय तक वो सुप्तावस्था में रहता है, यानी कि वो कुछ भी नहीं करता और धीरे-धीरे अपनी संख्या बढ़ाता रहता है और इस कदर अपनी संख्या बढ़ा लेता है कि फिर आपका शरीर उस पर रिस्पॉन्स करता है और तब जाकर आपके शरीर पर उसका असर दिखाई देता है। तो जो ये संख्या बढ़ाने का समय होता है, जब आपके शरीर में वो कीटाणु या जीवाणु चला गया और जब तक कि उसने अपना असर दिखाना शुरू नहीं किया, तब तक के समय को ऊष्मायन कहते हैं। इंग्लिश में Incubation कहा जाता है। इसके अलावा अंडे सेना या सेना, ये जो सेना है ये फौज वाली सेना नहीं है, अंडे सेना या किसी चीज़ को सेना ही Incubation कहते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हेपेटाइटिस की ऊष्मायन अवधि लंबी होती है, यानी कि हेपेटाइटिस का जब वायरस है आपके शरीर में चला जाएगा लेकिन काफ़ी लंबे समय तक उसका असर आपको दिखाई नहीं देगा, तो आप कहेंगे hepatitis has a long incubation period. Hepatitis has a long incubation period. या अगर आप ये कहना चाहें कि ऊष्मायन 30 मिनट के लिए कमरे के तापमान पर किया गया था, तो आप कहेंगे incubation was performed at room temperature for 30 minutes. Incubation was performed at room temperature for 30 minutes. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।